Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं informative documents sections relevance check task इस जॉब का क्वालिफाई करने वाली हूँ। पहले मैं ट्रेनिंग का वीडियो भी दे चुकी हूँ, तो आप ट्रेनिंग देख के करना, क्योंकि ट्रेनिंग में भी आपको क्वालिफाई करना पड़ता है। इसमें सिक्स सेंट पर हिट दे रहा है और एक मिनट सेफ टाइम है। qualification में आपको दो अटेम्प्ट मिलता है और ट्वेंटी हिट्स पर अटेम्प्ट करना पड़ता है। चलिए क्वालिफाई कर लेते हैं। जॉब का इंटरफेस कुछ ऐसा आता है। यहाँ पर एक क्वेरी है, आपको पहले ये क्वेरी पढ़ लेना है, फिर इसमें इन्फो है, सेक्शन स्टेटस है और सेक्शन टाइटल, सेक्शन टेक्स्ट है। तो आपको मेनली सेक्शन का टाइटल और टेक्स्ट को अच्छे से पढ़ लेना है। टाइटल में थोड़ा बहुत मिल हो सकता है, पर आपको मेनली पढ़ना है सेक्शन के टेक्स्ट में क्या लिखा हुआ है। फिर आपको जजमेंट करना होगा ये टाइटल और टेक्स्ट जो है वो क्वेरी के साथ रिलेवेंस है या नहीं है। यहाँ पर राइट साइड में बिंग ऑप्शन है, बिंग में आप सर्च करके भी देख सकते हो। पहले क्वेरी में दिया हुआ है story of Call of Duty Modern Warfare two, तो यहाँ पर सेम ही लिखा हुआ है सेक्शन टाइटल में, तो हम ये देख के रिलेवेंस नहीं कर सकते। आपको क्वेरी देखना है, क्वेरी में स्टोरी मेंशन किया हुआ है, मतलब ये कॉल ऑफ ड्यूटी जो गेम है उसका स्टोरी क्या है वो आपको देखना है। तो यहाँ पर जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट में अगर ये कॉल ऑफ ड्यूटी का स्टोरी दिया हुआ है तभी ये रिलीवेंस होगा, नहीं तो नॉट रिलीवेंस होगा। तो यही दो ऑप्शन से आपको जजमेंट देना है। रूल्स बता दिया, अभी qualification कर लेते हैं। qualification स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल में आज नए आए हो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए पास में दिए हुए बेल आइकन को भी क्लिक कर लेना। और नेक्स्ट आपको कैसा वीडियो चाहिए उसके लिए कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो पहले का है Call of Duty Modern Warfare two, इसमें जो टेक्स्ट है ये मैंने पढ़ लिया है, आप भी अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ पर जो कॉल ऑफ ड्यूटी का स्टोरी है वो ही मेंशन किया हुआ है, तो इसलिए ये रिलीवेंस कर रही हूँ। फिर सबमिट कर रही हूँ। नेक्स्ट आया है मिस्टीरियस एयरप्लेन क्रैशेस, और यहाँ पर टाइटल में आप देख सकते हो what is the most mysterious plane crash in the world. यहाँ पर जो टाइटल है वो सिमिलर है क्वेरी से, और यहाँ पर जो टेक्स्ट है ये मैंने पढ़ लिया, ये भी सिमिलर है, तो इसलिए इसको भी रिलेवेंट कर रही हूँ। फिर सबमिट करती हूँ।
फिर नेक्स्ट है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट और टाइटल में भी है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो यहाँ पर इफेक्ट का एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया है क्वेरी में और यहाँ पर सिर्फ इफेक्ट है, पर अगर आप टेक्स्ट को अच्छे से पढ़ो या फिर बिंग में सर्च करके देख सकते हो, ये सेम ही दिया हुआ है। ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक्सपेरिमेंट के बारे में ही दिया हुआ है, इसलिए ये भी रिलेवेंट होगा। फिर नेक्स्ट आया है story of Call of Duty Modern Warfare 2। ये सेम क्वेरी है पर टाइटल आप देख सकते हो Call of Duty Modern Warfare 2 and Call of Duty Warzone battle pass. ये क्वेरी में story of Call of Duty Modern Warfare का बारे में पूछ रहा है, मतलब स्टोरी जानना है। और यहाँ पर सेक्शन टेक्स्ट में जो दिया हुआ है यहाँ पर स्टोरी नहीं है, ये जो गेम है गेम का रूल्स ये सब सारे दिया हुआ है, तो इसलिए ये नॉट रिलेवेंट होगा। ये नॉट रिलेवेंट करके सबमिट कर रही हूँ। फिर नेक्स्ट आया है 2022 world cup final and title में है 2022 फीफा वर्ल्ड कप फाइनल। तो फीफा uh, दिया हुआ है तो वर्ल्ड कप फाइनल अगर आप गूगल में सर्च करो या बिंग में सर्च करो तो फीफा ही दिखा रहा है, इसलिए मैं इसको भी रिलेवेंट कर रही हूँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है वाई अर्थक्वेक ऑकर। तो यहाँ पर अर्थक्वेक के बारे में पूछा हुआ है और सेक्शन टेक्स्ट में दिया हुआ है व्हाट इज सुनामी। तो यहाँ पर जो टेक्स्ट है, टेक्स्ट में भी आप पढ़ सकते हो, ये यहाँ पर सुनामी के कॉज के बारे में दिया हुआ है, मतलब अर्थक्वेक के बारे में कुछ भी दिया हुआ नहीं है। अर्थक्वेक के बारे में थोड़ा भी कुछ दिया होता तो रिलेवेंट करती, यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया हुआ है इसलिए नॉट रिलेवेंट होगा। नेक्स्ट है Taylor Swift songs and title में दिया हुआ है टेलर स्विफ्ट और टेक्स्ट में जो दिया हुआ है यहाँ पर सॉन्ग का कोई मेंशन किया हुआ नहीं है, बस अमेरिकन म्यूज़िक अवार्ड्स के बारे में दिया हुआ है। तो ये मेरे हिसाब से नॉट रिलेवेंट लग रहा है तो मैं नॉट रिलेवेंट कर रही हूँ। नेक्स्ट है ऑल्टरनेटिंग करंट और टाइटल में है difference between AC and DC. तो जो एसी है ऑल्टरनेटिंग करंट वो एसी है। तो एसी के बारे में आप यहाँ पर टेक्स्ट जो है यहाँ पर मिडिल में आप देख सकते हो एसी के बारे में थोड़ा दिया हुआ है कि ये एसी होता क्या है, ऑल्टरनेटिंग करंट होता क्या है, तो इसलिए ये रिलेवेंट कर रही हूँ।
नेक्स्ट अल्फ्रेड एडलर दिया हुआ है क्वेरी में और टाइटल में है अल्फ्रेड एडलर के थ्योरी एंड एप्लीकेशंस। और यहाँ पर जो टेक्स्ट है, यहाँ पर शुरू में आप देख सकते हो अल्फ्रेड एडलर के डिटेल्स में कुछ दिया हुआ है, फिर थ्योरी एप्लीकेशन के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर थोड़ा ही इंफॉर्मेशन है, इसलिए ये रिलेवेंट कर रही हूँ। नेक्स्ट 2022 वर्ल्ड कप फिनाले एंड टाइटल में भी पोस्ट मैच एंड लेगेसी दिया हुआ है। तो यहाँ पर टेक्स्ट जो है राइट साइड में मैंने सर्च किया तो विकिपीडिया का एक post match and legacy option आया। यहाँ पर सी मोर में जाके देख रही हूँ कि ये जो सेक्शन टेक्स्ट है ये पूरा ही वहाँ से कॉपी करके दिया हुआ है, इसलिए आ, मुझे ये सेम लगा, रिलेवेंस लगा, तो मैं रिलेवेंट कर रही हूँ। नेक्स्ट है रेट्रो गेम्स। रेट्रो गेम्स के टाइटल में है विनर्स एंड नॉमिनीज और यहाँ पर नॉमिनीज के बारे में ही दिया हुआ है, विनर्स के बारे में दिया हुआ है, पर क्वेरी में पूछा है रेट्रो गेम्स के बारे में, तो ये गेम्स के बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन टेक्स्ट में नहीं है, इसलिए ये नॉट रिलेवेंट कर रही हूँ। Next mental illness in history है और यहाँ पर डायग्नोसिस का दिया हुआ है कुछ और मेंटल हेल्थ के बारे में ही दिया हुआ है, इसलिए मैं इसको रिलेवेंट कर रही हूँ। नेक्स्ट जेम्स जॉयस बुक्स दिया हुआ है क्वेरी में और टाइटल में है अबाउट द ऑथर, और टेक्स्ट में जो दिया हुआ है यहाँ पर ऑथर के बारे में दिया हुआ है और लास्ट में आप देख सकते हो जेम्स जॉयस के बुक्स के बारे में भी कुछ बुक्स के नाम और डेट दिया हुआ है, तो इसलिए ये रिलेवेंट कर रही हूँ क्योंकि बुक्स के बारे में थोड़ा बहुत दिया हुआ है टेक्स्ट में। Next best universities in California और यहाँ पर जो टाइटल दिया हुआ है कंपेयर कॉलेजेस और नीच, और जो टेक्स्ट है यहाँ पर कैलिफोर्निया के बेस्ट यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ भी नहीं दिया हुआ है, बस यहाँ पर ये कॉलेज नीच का नीच के ऊपर ही कंपेरिजन दिया हुआ है, इसलिए ये भी नॉट रिलेवेंट कर रही हूँ।
नेक्स्ट है Titan fall two player count, मतलब टाइटन फॉल टू का प्लेयर के बारे में पूछ रहा है और टेक्स्ट में टाइटल में दिया हुआ है स्ट्रीम स्टेट्स एंड ट्रेड्स, और टेक्स्ट आप पढ़ सकते हो ट्रेड्स में डिफरेंट ईयर में कितना कितना प्लेयर्स था इसका डिटेल्स भी दिया हुआ है, इसलिए ये भी रिलेवेंट कर रही हूँ। नेक्स्ट है जेम्स जॉयस बुक्स, और टाइटल में भी जेम्स जॉयस बुक्स के बारे में दिया हुआ है और टेक्स्ट में भी ये बुक्स के बारे में थोड़ा बहुत दिया हुआ है। मतलब ये second line his best known books करके फिर बेस्ट बुक्स जो है वो बुक्स का नेम दिया हुआ है, इसलिए ये भी रिलेवेंट होगा। तो आप देख सकते हो मैंने क्वालिफिकेशन क्लियर कर लिया है। आप ये देख के भी क्वालिफाई कर सकते हो। और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे Telegram group में ज्वाइन कर सकते हो। Telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।